जीरम घाटी हमले की जांच के लिए छतीजगर सरकार ने नियाईक जांच आयोग में नया अध्यक्ष बना दिया है इस आयोग में दो सदस्यों को रखा गया है जी मिनहाजुद्दीन आयोग के सदस्य होंगे सामान्य प्रशासन विभाग ने आज इसकी अधिसूचना जारी कर दी आयोग के अधिसूचना में कहा गया जस्टिस प्रशांत मिश्रा आयोग का कारेकाल 30 सितंबर को समाप्थ हो चुका है इस बीच नयाय मूर्ती प्रशांत मिश्रा का स्थाना अंतरण आंधरप्रदेश उच्चनयायले में हो गया है ऐसे में सरकार ने आयोग में दो नए सदस्यों को शामिल करने का निर्ने लिया है पोर में जारी जांच के बिंदूओं के अतरिक्त ये आयोग तीन नय बिंदूओं की जांच करेगा इसमें पहला बिंदू है क्या हमले के बाद पीडितों को समुचित चिकित सा उपलब्ध कराए गई दूसरा ऐसी घटनाओं की पुन्राव रित्ती रोकने के लिए क्या समुचित कदम उठाय गये थे तीसरे में अन्य महत्वपूर्ण बिंदू जो परिस्थितियों के मताबिक आयोग निर्धारित करे इस आयोग को छे महिने में जांच पूरी कर रिपोर्ट राजसरकार को सौपने का निर्धेश हुआ है जीरम घाटी हमले की जांच कर रहे न्याय मूर्ती प्रशांत कुमार मिश्रा की अध्यक्षता वाले न्यायक जांच आयोग ने 6 अक्टूबर को राज जिपाल अनुस जरन शुक्लक कॉंग्रेस के ततकालीन प्रदेश अध्यक्षनांद कुमार पतेल महिंद्र कर्मा उदय मुदलियार जैसे नाम शामिल थे